हेलो फ्रेंड्स आप कैसे हो मेरा नाम है उमा उमा किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे उडिसा का फेमेस छेना पोड़ा चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं आप चैनल में नहीं आएं सब्सक्राइब करें चलिए विडियो स्टार्ट करते हैं इसको अब गैस बंद करते हैं बंद करके हम इसमें दो चमच लिए बीनीगर आप चार चमच इसमें पानी डाले हैं इसको इभी थोड़ा थोड़ा करके इसको डालते जाएंगे इसका छेना बना लेंगे बाटिहें के दिया है। जंदेखेंगे में जन संदु लएंगे। इसको एक चम्मच जैसा है अभी इसमें सुजी डाल देंगे एक चम्मच जैसा है बढ़ा दाना का इसको भी डाल दे रहे हैं अभी इसको अच्छा से मिला लेंगे इसमें करीब दो चम्मत जैसा हम छेना का पानी डालेंगे जैसा इटली का पेष्ट होता है उसी इसको सानना है इसको देखे देखे अच्छा से हम सान लिये हैं अभी घी डालेंगे इसमें एक चम्मत अभी इसको पांच मिनिट दो मिनिट के लिए हम ढ़क के इसको रख देंगे अभी अभी इसमें घी लगा दे रहे हैं अभी ऐसा वाला पत्ता जी नहीं होगा आपका पास तो बटर पे करेंगे थोड़ा सा इसमें छोटा चम्मज में हम आधा चम्मज जैसा बेकिंग पौर्ड़ दे रहे हैं अभी इसको मिक्स करके अच्छा से कटोरी में डाल देंगे डाल दे रहे हैं बेटर को संट जोटा अभी इसको खोल के दे रहे हैं देखे नमग गरम ओचुका है अभी इसको रख दे रींग को रख के इक Freeman को ऐसा ऐसा बठा देंगे भी अभी इसको हम एक गता का बाद हम आपको दिखा रहे हैं इसको तेज आंच मत कीजीएगा लो आंच में इसको बाना एक घंड़ा का बाद हम इसको चेक कर रहे हैं देखिये उपर का कलर चेंज हो गिया है अभी देखिये इसमें नहीं लग रहा है इसका मतलब ए हो गिया है अभी हम ग्यास बंद करके इसको थंडा होने के लिए चोड़ दे रहे हैं देखिए मेरा छेना पुड़ा कितना अच्छा बना हुआ है अभी हम इसको काट के भी दिखा रहे हैं यह कितना अच्छा नरम भी हुआ है देखिए आपको वीडियो कैसा लगा बोलिएगा अगर वीडियो पसल आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई